हलो सुआप सभी लोग का एक बार फिर्स वागत हैं एंड्रोइड हैकर्स के चानल में दोस्तों मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा आप जो है इस वीडियो का केवल दो मिनिट देखिए दो मिनिट में आपको समझ में आने वाला है कि ये वीडियो कितना साथ important होने वाला है आपके लिए ठीक है केवल दो मिनिट इस वीडियो का देख लीजे और तब आपको समझ में आ जाएगा सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जिस भी application की मैं बात कर रहा हूँ उसका लिंक description में आपको मिल जाएगा उसके लिए केवल title को क्लिक कीजिए title को क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको उसका link औगेरा मिल जाएगा blue color में तो आप उसको क्लिक करके application को download कर सकते हैं चलि मैं आपको एक और बात बता दूँ जो लोग इस चैनल में नहीं आए हैं उस इस red color का आइकन को दबा जीजिए और इस चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि आप जादा से जादा earning कर सके उसके बाद बैल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले चलिए शुरू करते हैं हलो सब सभी लोग का एक बार फिर्स वागता हैं Android Hackers के चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ अलग सा बताने वाला हूँ यहाँ पर मैं आपको application के बारे में ही बताने वाला हूँ earning से बारे में ही बताने वाला हूँ जो कि मैं हमेशा आपको बताता हूँ पर इस बार का concept थोड़ा अलग है यहाँ पर मैं आपको सारी तरीके मतलब यहाँ पर कोई भी आदमी यहाँ पर बिना कमाए नहीं जाने वाला है यहाँ पर मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ, रेफरेनान करने वाला, सेल्फ अर्निंग करने वाला यहाँ तक कि मैं आपर अपनी तरफ से कॉंटेस्ट भी लेकर आया हूँ, जिसके अंदर आप जो है धेर सारा पेटियम केश कमा सकते हैं देखें, यह कुछ प्रोसीजर मैंने बनाया हुआ है, सबसे पहले उस अप के बारे में मैं आपको कुछ समझाओंगा और समझाने के बाद यह लिंक एंडिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, मतलब लिंक जो है आपको वीडियो के निचे दिया हुआ है, ठीक है यह होने के बाद आपको मैं आपर रेफर एनान के बारे में बताने वाला हूँ, जो लोग धेर सारा रेफर कर सकते हैं उन लोग के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप रेफर करेंगे और कैसे आपको कितना धेर सारा पैसे आपर मिलने वाला है मानता हूँ एप्लिकेशन पुराना है, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा अपडेट आ चुक है जिसके जरीए से आप धेर सारे पैसे कमा सकते हैं तो इसके बारे में बताने वाला हूँ, इसके अलावा मैं सेल्फ और रेफर नहीं कर पाते हैं वो लोग किस तरीके से यहाँ पर अर्णिंग कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ इसके अलावा आप रेडीम किस तरीके से लगाएंगे, पैटियम में रेडीम लगाएंगे तो किस तरीके से लगाएंगे, वो बताने वाला हूँ उसके बाद मैं आपको proof भी दिखाने वाला हूँ इस application का और last में मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक contest और जिसका जवाब जो सबसे पहले सही देगा comment section में comment करेगा जवाब उसको यहाँ पर pdm cache मिलने वाला है अब वो कितना मिलने वाला है वो आपको पता चल जाएगा ठीक है चले शुरू करते हैं सबसे पहले आपको बता दू लिंक description में दिया हुआ है चलिए सबसे पहले यहाँ पर क्या था वो मैं आद देख लेता हूँ यहाँ पर था link in description तो मैं आपको बता दिया तो यहाँ पर दूसरी चीज़ है reference earn reference earn करने के लिए सबसे पहले तो आप link के नीचे link दिया हुआ है उसके जरीए से application को download कर लीजिए download करने के बाद यहाँ पर अपना number डाल कर इसके अंदर sign up कर लीजिए sign up करने के बाद अब आती है बारी यहाँ पर reference earn करने के देखे अगर यहाँ पर मैं आपको transactions में चलकर दिखा हो यहाँ पर मैं जब three dot को क्लिक करने के बाद यहाँ पर transactions के उपर आता हूँ तो आप देखे यहाँ पर transactions के अंदर आपको दिखेगा invite करने का मुझे 10 रुपे मिला फिर से invite करने का पंदरा मिला और फिर invite करने का 20 और फिर invite करने का 10 और फिर invite करने का 10 तो यहाँ पर कुछ लोगों को मैंने invite किया था तो यहाँ पर मुझे 10-10 रुपे मिले और किसी बारी मुझे 15 रुपे मिल गया लेकिन आप यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट आ चुका है जिसके माध्यम से यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपको यहाँ पर रेफर करने का यहाँ पर जब invite के ओपर क्लिक करता हूँ मैं invite करने का आपको यहाँ पर 220 रुपे मिल रहे है लेकिन दोस्तों यहां पर update यह है get 10 रुपीज यहां पर अभी फिलाल यहां पर 10 मिल रहा है पर हो सकता है यह update हो जाए और यहां पर 20 आने लगे क्यों यह कभी कबार 10 रुपे पर refer देता है कभी 15 रुपे पर refer देता है और कभी कबार 20 रुपे पर refer भी देता है तो फिलाल के Facebook को इससे आप रेफर कर सकते हैं चलिए यहां पर रेफर की बात हो गई अब चलिए बात करते हैं सेल्फ अर्णिंग के बारे में सेल्फ अर्णिंग के बारे में अगर यहां पर बात करें तो सेल्फ अर्णिंग यहां पर काफी जादा तरीके से आप यहां पर कर सकते हैं सब complete करके यहाँ पर काफी ज़्यादा चीजे हैं जिसको अगर आप complete करते हैं तो आपको जो है यहाँ पर काफी ज़्यादा पैसे आपके wallet में add हो जाएंगे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे wallet में अभी फिलाल 6 रुपे हैं यह 6 रुपे कैसे है वो मैं आपको बताता transactions के option पे जाकर आपको यहाँ पर बताऊंगा 3 रुपए मुझे मिले mint zip app से और 3 रुपए मुझे मिले नीता करके app था वुष से मतलब यहाँ पर 2 application जब मैंने आप पर complete किये उसका offer complete किया तो मुझे 3-3 रुपए काफी आसानी से मिल गए चलिए मैं आपको एक offer complete करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आपको complete करना होता है तो यहाँ पर कोई ऐसा offer मैं लेता हूँ जो की काफी आसानी से जो है आपर इसका पैसा मुझे मिल जाए तो चलिए यहाँ पर यह इसको install कर लेता हूँ क्लिक करने के बाद यह आपको डायरेक्ट कर देगा प्ले स्टोर के उपर डायरेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पर इंस्टॉल का option आ जाएगा फटाफट से आप इस application को जो भी offer आप complete करना चाहते हैं उसको आप complete कर लीजे आप देखिए यहाँ पर अपने वो आपको मिल जाए जैसे कि यहाँ पर कहा जा रहा था कि 7 रुपे आपको मिलेंगे तो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर complete करके task की 7 रुपे यहाँ पर मेरे wallet में add हो रहा है कि नहीं तो यहाँ पर फिलाल यहाँ पर installing हो रही है installing complete एक पर जब हो जाएगी तब मैं आपक application complete हो चुकी मैंने इस application को open कर दिया और open करने के बाद यहाँ पर sign up करने का option आ जाएगा तो यहाँ पर देखिए start get started का option आ चुका get started का option के बाद यहाँ पर Google का option में choose कर रहा हूं एक बर जब यहाँ पर आप कोई भी Google का option या Gmail का option choose कर लेंगे तो आपको यहाँ पर बाकी की चीज़े जो यहाँ पर डाल देना है तो यहाँ पर location on करने बोल रहा है तो location भी on कर लेते हैं तो यहाँ पर इसको मैं back कर देता हूं अब यहाँ पर designation वगरा पूछ रहे हैं तो डाल देता हूं अब यहाँ पर company name वगरा पूछ रहे हैं तो company name यहाँ पर मैं डाल देता हू इंडश्री टाइप पूछ रहें इंडश्री टाइप में डाल देता हूं तो आप भी यहां पर कोई भी मतलब कोई भी ओफर कंपलीट कर रहें जो भी आप यहां पर डालना चाहें वह आप डाल सकते हो तो यहां पर यह जो है तीन स्टेप का वेरिफिकेशन प्रॉसस है जैसे ही आप यह तीन स्टेप का वेरिफिकेशन प्रॉसस कंपलीट कर लेंगे आप जो है आप नाओ लेट्स चलिए मैं यहां पर साइन अप मैं खुछ से कर लेता हूं उसके बाद मैं वीडियो को स्टार् करके देख लेते हैं कि जो आमाउंट था वो यहां पर एड हुआ है कि नहीं तो सबसे पहले यहां पर डेटाबड़ी एप्लिकेशन में जाऊंगा और इसको ओपन करूंगा डेटाबड़ी एप्लिकेशन जैसे ही मैंने ओपन किया आप देखें यहां पर जो मेरे complete किया था blue tie application उसकी तरफ से यहां पर 3 रुपए मुझे आ चुका है आप देख सकते हैं यहां पर जो application था वो blue tie application था तो यहां पर blue tie की तरफ से 3 रुपए आ चुके है इसी तरीके से काफी जादा offers यहां पर आपको देखने को मिल जाता है जिनको आप complete करेंगे तो आप काफी जादा यहां से income कर सकते हैं तो यहां पर self earning सिर्फ इतना ही नहीं है और भी जादा यहां पर self earning है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ अब जब यहां पर more के उपर क्लिक करते हैं more के उपर क्लिक करने के बाद यहां पर यह application के processes थे offers थे जो कि आपने complete यह अब आते हैं web के offers यह सारे web के offers reward me यह एक ऐसा website है जिसके आप अंदर आप register करते हैं तो आपको 22 रुपे यहां पर मिल जाएंगे इसी तरीके से यहां पर एक और option है जो कि self earning में count होता है जिसको हम लोग videos बोलते हैं अब यहां पर आपको reward video मिलते हैं आप कोई भी एक video को click करेंगे तो आपको 10 coins मिलते हैं 20 coins मिलते हैं जैसी कि अगर मैं इसको click करूंगा तो यहां पर छोटा सा video clip चालू हो जाएगा और उस video clip को देखने का आपको यहां पर मिलने वाला है 10 coins मतलब की 10 पैसे चलिए यहां पर देखते कोई video अगर available है तो यहां पर यह start हो जाएगा आप देख सकते हैं यहां पर video जो है वो start हो चुका है अब जैसे यह video खतम हो जाएगा उपर की तरफ timer चल रहा है अब जैसे यह timer खतम हो जाएगा आप देखेंगे आपका यहां पर complete हो चुका होगा तो इसको simply आपको cancel कर देना है cancel करने के बाद आप जब इसको back करेंगे आप देखेंगे यहां पर 20 पैसे यहां पर add हो चुके है और यहां पर 9.2 हो चुका है इसी तरीके से आप यहां पर बहुत ज़्यादा earning कर सकते है तो चलिए अब बात हो चुकी यहां पर self earning के बारे में अब चलिए हम लोग बात करते हैं फोर्थ option जो की ता है redeem के बारे में देखें redeem करने के लिए आप यहां पर minimum 20 रुपीज का redemption ज़रूर लगा सकते हैं अपना mobile number अपना paytm number यहां पर डाल दीजिए दो बारी same और उसके बात amount में आप यहां पर 20 रुपीज ले सकते हैं लेकिन बात यहां पर वही आती है कि आपके पास आपके account में 50 रुपे का balance होना बहुत जरूरी है जब इतना amount आपके account में होगा तब जाकर आप 20 रुपे का transaction कर सकते हैं चलिए यहां पर मैंने आपको redeem की बात बता दी redemption की अगर मैं बात बताओं तो यहां पर जैसे ही आप redeem लगाते हो वैसे ही जो amount होता है वो आपके account में transfer हो जाता है instant transfer का option यहां पर दिया हुआ है चलिए आप मैं आपको बात करता हूँ यहां पर proof के बारे में देखे proof की बात करते हैं तो सबसे पहले यहां पर मैं जाओंगा आपने पेटियम में अंदर और आपको यहां पर proof दिखाओंगा पेटियम के अंदर आने के बाद यहां पर मैं आओंगा पासबूक के उपर और पासबूक के उपर आने के बाद आपको यहां पर proof दिखाने वाला हूँ तो पासबूक के उपर आने के बाद यहां पर जब मैं पासबूक के उपर आ चुका हूँ तो पास्वुक पे आने के बाद यहाँ पर मैं केवल जो है Received के उपर दबाऊँगा और आपको दिखाऊँगा कि मुझे कितना बैलेंस यहाँ पर डेटा बड़ी की तरफ से Receive हुआ है तो तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करता हूँ data body की तरफ से 90 उपए यहाँ पर आए हैं data body की तरफ से 20 उपए आए हैं इसके बाद मैं आगर आपको और भी दिखाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पर मुझे और भी जादा income यहाँ पर data body से हुई है तो यह देखिए डेटा बड़ी से मुझे 90 रुपे फिर 20 रुपे फिर 20 रुपे और फिर 20 रुपे तो यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया इसका payment और paytm proof मैंने आपको दिखा दिया चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर contest के बारे में अब जो भी इसका right जवाब देगा उसको जो है यहाँ पर मिल जाएगा कुछ Paytm Cash और winner का नाम जो है आपको description में देखने को मिल जाएगा अगले वीडियो के तो चलिए मैं आपको question बता देता हूँ तो दोस्तों यह रहा आपका सवाल जिसने भी सवाल का जवाब सबसे पहले comment section में दे दिया वो यहाँ पर Paytm Cash जीतेगा अच्छा amount तो चलिए मैं बता दो question क्या है अगर sports को लिखा जाएगा T.R.P.T.U. तो game को क्या लिखा जाएगा एक और बार बोलता हूँ अगर sport को T.R.P.T.U. लिखा जाएगा तो game को क्या लिखा जाएगा option है F.T.G.E. H.C.N.G. H.C.N.O. H.T.S.K. जो भी सभाब जवाब देगा वो यहाँ पर जीत पाएगा आज के लिए बस इतना ही Thank you for watching the video and please do subscribe the channel